Hello Dosto, Namskar. आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Chopra Education और मैं हूं Harsahay Chopra. दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि लॉकडाउन के कारण स्कूल एग्जाम, university exam और entrance exam पोस्टपोन हो गई थी। अभी यूनिवर्सिटी अपने पोस्टपोन हुए एग्जाम को Reschedule कर रही है। एएमयू ने तो इसकी शुरुआत भी कर दी है। यूजीसी की गाइडलाइन के अनुसार जो स्टूडेंट अभी यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं उनके एग्जाम जुलाई में कंप्लीट होकर 1 अगस्त से उनका न्यू सेशन स्टार्ट हो जाएगा। इसके अलावा जो स्टूडेंट न्यू एडमिशन लेना चाहते हैं उनका entrance exam अगस्त में होकर 1 सितंबर से न्यू सेशन स्टार्ट होगा। ये रूल university exam और यूनिवर्सिटी के entrance exam के लिए लागू होंगे। अभी कुछ यूनिवर्सिटी ने यूजीसी के रूल फॉलो करते हुए अपने entrance exam का शेड्यूल डाल दिया है। बात करें हम एएमयू की, तो एएमयू के मुताबिक जो एएमयू में अभी स्टूडेंट पढ़ रहे हैं उनका entrance exam जुलाई से स्टार्ट होकर 31 जुलाई तक कंप्लीट हो जाएगा। और जो न्यू एडमिशन लेना चाहते हैं, जिन्होंने एएमयू के entrance exam के लिए रजिस्ट्रेशन किया है, उनकी एग्ज़ाम 15 जुलाई से 31 अगस्त तक कंप्लीट होकर 1 सितंबर से सेशन स्टार्ट हो जाएगा। बाकी यूनिवर्सिटी के entrance exam के बारे में अभी शेड्यूल आया नहीं है, लेकिन शेड्यूल यही रहने वाला है। जैसे ही इसके बारे में बाकी यूनिवर्सिटी अपना अपडेट डालेंगे हम आपको सूचित कर देंगे। नीट व जेईई मेन और एडवांस की एग्ज़ाम डेट पहले ही घोषणा हो चुकी है। इसके अलावा सीबीएसई के टेंथ और ट्वेल्थ एग्ज़ाम डेट भी एचआरडी मिनिस्टर ने 1 जुलाई से 15 जुलाई के बीच अनाउंस कर दी है। इसके अलावा जितने भी सीईटी university exam हैं वो अगस्त में होने की संभावना है। बीएचयू, यूईटी, पीईटी 2020 एग्ज़ाम, इसके अलावा BHU BSc nursing, AIIMS BSc nursing और पैरामेडिकल एग्ज़ाम, आईसीआर का एग्ज़ाम, डीयू के BSc nursing exam, army BSc nursing exam और स्टेट के सीईटी एग्ज़ाम, ये सारे अगस्त में होने की संभावना है। अभी आईपीयू के फॉर्म फिल करने की डेट 25 मई 2020 तक एक्सटेंड हो चुकी है। तो दोस्तों, धीरे धीरे ये यूनिवर्सिटी अभी एग्ज़ाम डेट अनाउंस कर देंगी, तो जैसे ही अनाउंस करेंगी entrance exam की डेट हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ में नए वीडियो में, तब तक लेते हैं आपसे विदा। जय हिंद।